यवतमाल जिले के दिग्रस शहर में इन दिनों जेब कतरों के दिल से पुलिस का खौफ उड़ गया है। यही वजह है कि जेब कतरे भीड़ भाड़ में चौक चौराहों और खचाखच भरी बसों में बेखौफ होकर अपने काम को अंजाम दे रहे हैं। शहर के छत्रपति शिवाजी महाराज चौक पर जब INBCN news चैनल का कैमरा खुला, तब एक जेब कतरा मुंह छुपाकर इधर उधर भागने लगा। पेश है दिग्रस संवाददाता जुबैर खान की यह खास रिपोर्ट।
शहर में नगर पालिका मुख्याधिकारी माधुरी मड़ावी ने अपनी प्रत्यक्ष सक्रियता से अवैध निर्माण कार्यों पर धावा बोल दिया है। शहर में अतिक्रमण हटाने और नालियों की साफ सफाई के साथ ही कचरा प्रबंधन का कार्य युद्ध स्तर पर जारी है और दिग्रसवासी भी इस पहल का तहे दिल से स्वागत कर रहे हैं। लेकिन इस तर्ज पर बात अगर अन्य सरकारी विभागों की की जाए तो नगर पालिका मुख्याधिकारी माधुरी मड़ावी के अलावा अन्य विभागों के अधिकारी सुस्त नजर आ रहे हैं। उदाहरण के तौर पर बात अगर दिग्रस पुलिस की की जाए तो दिग्रस शहर में जेब कतरों का आतंक मचा हुआ है। इन्हें चौक चौराहों पर भीड़भाड़ वाले इलाकों में और बस यात्रियों की भीड़ में धड़ल्ले से बेखौफ होकर घूमते देखा जा सकता है। बुधवार को छत्रपति शिवाजी महाराज चौक से पुसद की ओर रवाना हो रही एक बस में बस यात्रियों की खचाखच भीड़ में एक जेब कतरा बस में चढ़ने का नाटक करता दिखाई दिया। ऐसे में जब INBCN news ने अपना कैमरा खोला तब वो मुंह पर हाथ रखकर मुंह छुपाते हुए भाग खड़ा हुआ। मालूम हो कि बीते दिनों सितंबर महीने में टुपटाकली के एक युवक का दिग्रस के बस स्टैंड से जेब काटा गया था। उस जेब कतरे को बस स्टैंड के सीसीटीवी फुटेज में देखा भी गया था। दिग्रस पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज खंगाल कर उस जेब कतरे को ढूंढने के लिए प्रयास भी किया, लेकिन सूत्रों ने बताया कि वो अब तक पकड़ा नहीं गया है और अब लगता है जैसे जेब कतरों का गिरोह दोबारा सक्रिय हो चुका है। इस स्थिति को देखते हुए दिग्रस पुलिस को हरकत में आना जरूरी है। वैसे भी जेब कतरों के अलावा शहर में ट्रैफिक और जगह-जगहों पर अवैध पार्किंग की समस्या भी जी का जंजाल बनी हुई है, लेकिन दिग्रस पुलिस प्रशासन इस ओर ध्यान देने में कोताही बरत रहा है। इसी तरह से तहसील तथा राजस्व और पंचायत समिति जैसे विभाग भी हाथ पर हाथ धरे बैठे नजर आ रहे हैं। ग्रामीण इलाकों से रात के समय रेती और गौण खनिजों की अवैध ढुलाई का सत्र थमा नहीं है। इसके साथ ही पगडंडी रास्तों यानी पांदन रास्तों की समस्या जस की तस है। कुल मिलाकर पुलिस विभाग हो या तहसील प्रशासन या फिर पंचायत समिति, इन विभागों में ऊंचे ओहदों पर विराजमान अधिकारियों को चाहिए कि वे जनता की समस्या और वक्त की नज़ाकत को ध्यान में रखकर उनसे जुड़ी जनता की अपेक्षाओं को न्याय दिलाए, ताकि जनता के प्रति उनके दायित्व और जिम्मेदारियों पर सवालों के कटघरे में खड़े रहने की नौबत ना आन पड़े। INBCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।